हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जो बहुत टेस्टी भी है और इजी भी है। तो मैं हमेशा अपने चैनल पे इजी इजी रेसिपी लेकर आती हूँ। तो अगर हमारी रेसिपी पसंद आए तो हमारी रेसिपी को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन भी दबा दें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
आज मैं आम की एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। ये बहुत स्वादिष्ट है और इसको देखकर हर किसी के मुंह में पानी आ जाता है। तो इसके लिए सबसे पहले हम दूध लेंगे। मैंने आधा लीटर दूध लिया है और इसको हम गाढ़ा कर लेंगे। तो इसको आप स्लो फ्लेम पर रखे रहने दें और बीच-बीच में इसको चलाते रहें। जब तक दूध गर्म हो रहा है हम आम कट कर लेते हैं। तो आम को पहले हम छील लेंगे। तो मैंने चाकू से छीला, आप चाहें तो इसको पीलर से भी छील सकते हैं, वो भी बड़े आसानी से छिल जाएगा। छिलने के बाद हम इस तरीके से कट लगा देंगे। तो पहले आप लंबे लंबे कट लगा दें, उसके बाद इस तरीके से स्क्वायर में कट लगा दें और इसके हम छोटे छोटे स्क्वायर में कट कर लेंगे। तो आप देख ही सकते हैं कितने अच्छे से कट हो गए हैं, इतने फिनिशिंग से कट हुए हैं और सारे एक ही शेप में कट हो गए हैं। अब थोड़े से पीसेस हम बड़े-बड़े टुकड़े में कट कर लेंगे। इनको हमें ग्राइंड करना है। अब हमारे मैंगो कट हो गए हैं। जब तक हम दूध को चेक कर लेते हैं तो हमारे दूध में उबाल आ गया है और ये धीरे-धीरे गाढ़ा भी हो रहा है। तो इस तरीके से बीच-बीच में चलाते रहें और आप इसको बस स्लो फ्लेम पर रख दें और बीच-बीच में चलाते रहें। अब हमने मैंगो को भी ग्राइंड कर लिया है। तो इस तरीके से जो बड़े-बड़े पीसेस थे उनकी हमने प्यूरी बना लिया है। आप देख ही सकते हैं हमारा दूध गाढ़ा हो गया है। हमें इसको रबड़ी के जैसे गाढ़ा करना है। तो अगर आपको जल्दी गाढ़ा करना है तो इसमें दो चम्मच मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं, उससे भी आपकी रबड़ी जल्दी गाढ़ी भी हो जाएगी और टेस्ट भी अच्छा आएगा। अब हम इसमें चीनी डालेंगे। तो चीनी मैंने दो चम्मच ली थी, छोटे चम्मच। आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इसमें इलायची पाउडर डालेंगे, इसको भी मिक्स कर लेंगे। इलायची पाउडर से हमारी रेसिपी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। ये रेसिपी बच्चों को तो बहुत पसंद आती है। अगर आप इसको एक बार बनाएंगे तो आपके बच्चे बार-बार डिमांड करेंगे बनाने की। तो अब हमारी रबड़ी बिल्कुल बनके तैयार है। हमारा दूध गाढ़ा हो गया है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको हम ठंडा होने देंगे। इसको हमें रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देना है। तो हमने एक बाउल में निकाल लिया है और इसको हम ठंडा होने देंगे। तो अब हमारा दूध ठंडा हो गया है, हमारा दूध रूम टेम्परेचर पर हो गया है। अब हम इसमें मैंगो प्यूरी मिक्स कर देंगे।
हमें इसमें मैंगो प्यूरी मिक्स करनी है, इसलिए आपको ध्यान रहे कि रबड़ी का टेम्परेचर रूम टेम्परेचर पर हो या फिर आप इसको फ्रिज में रख के ठंडा भी कर सकते हैं। तो अब हमारी mango rabdi बिल्कुल बन के तैयार हो गई है। ये बहुत टेस्टी भी है और इसका कलर भी कितना अच्छा आया है। अब हम इसको एक दूसरे बर्तन में डाल देंगे और ऊपर से मैंगो से हम डेकोरेट कर देंगे। तो जो हमने छोटे छोटे पीसेस काट के रखे थे उससे हम डेकोरेट कर देंगे। हमें मैंगो के पीसेस से ऊपर से डेकोरेट करना है, तो इसलिए आप कोशिश करें कि जितने छोटे पीसेस हों उतना ही अच्छा लगेगा देखने में और टेस्ट भी मुंह में उतना ही अच्छा आएगा। तो इस तरीके से हम सारे में फैला देंगे। के बाद हम ऊपर से बादाम से डेकोरेट कर देंगे। तो बादाम के मैंने छोटे छोटे पीसेस काट लिए थे, आप चाहें तो इसके ऊपर पिस्ता भी डाल सकते हैं। तो ये हमारी mango rabdi बिल्कुल तैयार है। आप इसको फ्रिज में रखें और इसको ठंडा करके सर्व करें। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी हमारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो हमारी रेसिपी को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो अब मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.